दोस्तों, क्या आपने एक ऐसा कीड़ा देखा है जो ना तो जिंदा हो और ना ही मरा हुआ हो, लेकिन फिर भी चल रहा हो? एक ऐसी बिल्ली जिसने बतख के बच्चों को ही गोद ले लिया हो और पक्षियों का एक ऐसा झुंड जो अचानक से आसमान से जमीन पर आ गिरे। दोस्तों, जानेंगे आज भी कुछ नया और धमाकेदार, इसलिए वीडियो में अंत तक जरूर बने रहिएगा। प्रोबोस्किस वॉर्म। दोस्तों, क्या आपने एक ऐसे वॉर्म को देखा है जो स्पाइडरमैन की तरह वेब यानी कि जाल निकालता हो? अगर नहीं देखा तो आज देख लीजिए। दोस्तों, ये कीड़ा जो आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं ये कोई मामूली कीड़ा नहीं है, ये स्पाइडरमैन की तरह वेब छोड़ता है। इसकी अद्भुत क्षमता को देखते हुए लोग इसे एलियन कीड़ा भी कहते हैं। इस कीड़े को हाल ही में अमेरिकी प्रांत कैरोलिना में पकड़ा गया है। दरअसल ये एक समुद्री कीड़ा है जिसके मुंह से निकला सफेद जाला चंद पलों में ही अलग-अलग दिशाओं में फैल जाता है। ये जाला दिखने में बिल्कुल पौधों की रूट की तरह लगता है। एक्सपर्ट्स की माने तो ये कीड़ा खुद को बचाने के लिए ये जहरीला वेब छोड़ता है। नॉर्थ कैरोलिना स्टेट यूनिवर्सिटी के एक्सपर्ट्स ने जब इस कीड़े पर रिसर्च की तो उन्होंने पाया कि ये वॉर्म अपने आसपास मौजूद कीड़े की उसकी महक से सूंघ लेता है, जिसके बाद इसकी सूंड की मसल्स तेजी से सिकुड़ती हैं और उसमें भरा हुआ तरल पदार्थ जाले के रूप में बाहर आ जाता है, जिससे यह अपने शिकार को चारों ओर से लपेट लेता है। जीवों से जुड़े एक्सपर्ट्स ने इस कीड़े को रिबन कीड़ा या प्रोबोस्किस वॉर्म नाम दिया है। एक्सपर्ट्स की माने तो रिबन कीड़े की कुल 900 से 1400 प्रजातियां पाई जाती हैं। ये कीड़ा उनमें से किसी एक प्रजाति का हो सकता है। Birds free fall out of the sky. दोस्तों, आपने आसमान में पक्षियों का झुंड उड़ते हुए तो बहुत बार देखा होगा और अगर ध्यान दिया होगा तो आपने पाया होगा कि ये पक्षियां उड़ते समय अक्सर एक पैटर्न फॉलो करती हैं। ज़्यादातर ये पैटर्न वी आकार का होता है। रिसर्चर्स के मुताबिक उड़ते समय पक्षियों के वी आकार बनाने के पीछे मेनली दो रीज़न होते हैं। फर्स्ट, इससे पक्षी आसानी से उड़ पाते हैं और अपने दूसरे साथी से टकराते नहीं हैं। और सेकंड, पक्षियों के झुंड में एक लीडर होता है जो सभी को गाइड करता है। उड़ते समय वो लीडर सबसे आगे होता है और दूसरे पक्षी उसके पीछे उड़ते हैं, इसलिए उड़ान भरते समय पक्षी वी आकार का शेप बनाते हैं। खैर दोस्तों, ये तो हुई पक्षियों के उड़ते समय पैटर्न बनाने की बात, लेकिन क्या हो जब आसमान में उड़ान भरते हुए ये पक्षी अचानक से धम से नीचे आ गिरे? जी हाँ, हैरान मत होइए, कुछ सालों पहले मेक्सिको में ऐसी ही घटना सामने आई थी, जहां सैकड़ों पीले सिर वाले ब्लैक बर्ड्स आसमान से तेजी से आगे बढ़ते हुए अचानक से रहस्यमयी हालत में जमीन पर आ गिरे थे। जमीन पर गिरने के बाद उनमें से ज्यादातर पक्षी तो उड़ गए, जबकि कुछ पक्षी नीचे गिरते ही मर गए। आप वीडियो में उन पक्षियों के शव को सड़कों पर बिखरे हुए देख सकते हैं। इस घटना को लेकर एक्सपर्ट्स का मानना है कि हो सकता है कि आसमान में उड़ान के दौरान इन पक्षियों के ऊपर शिकारी पक्षी द्वारा हमला किया गया हो, जिस वजह से इन पक्षियों को संभलने का मौका ना मिला हो और ये जमीन पर आ गिरे। तो वहीं कुछ पशु चिकित्सक ने पॉल्यूशन के बढ़ते लेवल को इसके लिए जिम्मेदार ठहराया है। वेल, दोस्तों, इस घटना को लेकर आपकी क्या राय है, अपना जवाब हमें नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। Dog frozen on time.
दोस्तों, जब भी हम किसी समझदार जानवर की बात करते हैं तो उसमें सबसे पहले कुत्ते का नाम लिया जाता है। वैसे तो इनके बारे में लोगों को बहुत सी बातें पता होती हैं, लेकिन क्या आपको पता है कि कुत्ते ज़्यादातर गर्मियों के मौसम में जीभ निकालकर क्यों हाँफते हैं? इसका रीज़न है इनके शरीर में पसीने की ग्रंथियों का न होना। जी हाँ, कुत्तों के शरीर में पसीने की ग्रंथियां नहीं पाई जाती, जिस कारण उनके शरीर का तापमान व्यवस्थित नहीं हो पाता और अपने शरीर के तापमान को व्यवस्थित रखने के लिए कुत्ते गर्मियों के मौसम में जीभ निकालकर हाँफते हैं। वैसे दोस्तों, आपने कुत्ते के वफादारी के भी कई किस्से सुने होंगे। कहते हैं कि एक इंसान से ज़्यादा कुत्ते वफादार होते हैं। अगर आप उनसे प्यार करें तो बदले में वो भी आप पर अपनी जान छिड़कते हैं और अगर आप उन्हें किसी चीज़ की ट्रेनिंग दें तो वो उसे बखूबी सीखते भी हैं। अब आप इन कुत्तों को ही देख लीजिए, कितने ज़बरदस्त तरीके से इनके मालिक ने इन्हें ट्रेनिंग दी है। बिल्कुल ये किसी स्टैचू की तरह ही खड़े नजर आ रहे हैं। जब तक इनका मालिक इन्हें एक इशारा नहीं करता तब तक ये स्टैचू की तरह ही खड़े रहते हैं। तो दोस्तों, इन कुत्तों की इस काबिलियत के लिए आज के इस वीडियो को एक लाइक तो ज़रूर बनता है। Cat adopted ducks. आमतौर पर बिल्लियों को पक्षियों का दुश्मन माना जाता है। वो उन पर झपटने और उन्हें निगलने का कोई मौका नहीं छोड़ती। लेकिन यहाँ हम जो आपको दिखाने जा रहे हैं वो वाकई में अद्भुत है। दरअसल यहाँ एक बिल्ली ने बतख के बच्चों को ही गोद ले लिया है। ये मामला आयरलैंड का है, जहाँ रोनान और एमा लेली नाम की एक कपल ने अपने फार्म में एक बतख को पाला हुआ था। बतख प्रेग्नेंट थी और एक रात वो अंडा देते हुए मर जाती है। अगली सुबह जब रोनन और एमा फार्म जाते हैं तो वहां वे बतख के अंडे को फूटा हुआ देखते हैं, लेकिन वहां बतख के बच्चे नहीं होते। वे बच्चों को ढूंढने की हर जगह कोशिश करते हैं, लेकिन वो उन्हें कहीं नहीं मिलते। वो डर जाते हैं क्योंकि उनके फार्म में एक बिल्ली भी रहती थी। उन्हें लगा कि ज़रूर बिल्ली ने ही बतख के बच्चों को खा लिया होगा, इसलिए अब वे इस बिल्ली की तलाश करने लगते हैं। लेकिन जब वो बिल्ली मिलती है तो वो हैरान रह जाते हैं, क्योंकि बिल्ली के पास बतख के बच्चे होते हैं जिन्हें वो खाने के लिए नहीं बल्कि दुलारने के लिए लेकर आई थी। दरअसल बिल्ली ने बतख के बच्चों को ही गोद ले लिया था और अब वो उन्हें अपना दूध पिला रही थी। और इससे भी ज़्यादा हैरानी की बात तो तब थी जब कुछ समय बाद बिल्ली ने खुद के बच्चों को भी जन्म दिया, लेकिन उसने तब तक बतख के बच्चे और अपने बच्चों में कोई अंतर नहीं किया। बिल्ली ने अपने बच्चों के साथ साथ बतख के बच्चों को भी पाल पोस कर बड़ा किया। वाकई ये अद्भुत था। आर्मी एंट बिल्ड्स ब्रिज। दोस्तों, धरती पर पाए जाने वाले अनोखे जीवों में चींटियां भी एक हैं जो अपने गजब की मेहनत, आपसी सहयोग के लिए जानी जाती हैं। इंसानों की तरह चींटियां भी एक सामाजिक जीव हैं जो अपना भोजन जमा करती हैं। देखा जाए तो चींटियों की उत्पत्ति आज से करीब 16.8 करोड़ साल पहले क्रिटेशियन युग में हुई थी। यदि आज के मौजूदा आंकड़ों को देखा जाए तो दुनिया में चींटियों की 17,000 से ज़्यादा प्रजातियां पाई जाती हैं, जो अंटार्कटिका को छोड़कर लगभग सभी महाद्वीपों पर पाई जाती हैं। हालांकि चींटियों की कई प्रजातियां ऐसी भी होती हैं जिन्हें उल्टा चलना मुश्किल रखा है, जिसे इलेक्ट्रिकल इंजीनियर फ्रांसिस्को बोनी द्वारा ब्राजील में कैमरे में कैद किया गया था।
दोस्तों, ये आर्मी एंट्स है जिन्होंने ततैया के घोंसले पर अटैक किया है। जब इस प्रकार का हमला होता है ततैया आमतौर पर बच निकलती हैं और ये चींटियां तब तक नहीं जाती जब तक कि वो ततैया का प्यूपा, लार्वा और अंडे से भरे छत्ते को पूरी तरह से लूट नहीं लेती। ये सैनिक चींटियां लाखों की संख्या में चलती हैं और ये बहुत ही ज़्यादा आक्रामक होती हैं। यहाँ तक कि ये अपने रास्ते में आने वाले birds, beetle, crickets, lizard, snake, goats और अन्य प्रकार के रेप्टाइल्स, इंसेक्ट और एनिमल्स को मार सकती हैं। ज़ॉम्बी सिकाडा। दोस्तों, इस दुनिया में कई तरह के कीड़े मकोड़े पाए जाते हैं, लेकिन हम यहाँ जिस कीड़े के बारे में बात करने जा रहे हैं वो एक ज़ॉम्बी कीड़ा है, जिसे ज़ॉम्बी सिकाडास के नाम से भी जाना जाता है। ये ज़्यादातर मशरूम में मिलते हैं और घातक पैरासाइट के तौर पर इनकी पहचान होती है। ये इतने ज़्यादा खतरनाक होते हैं कि दूसरे कीड़ों को सेकंड में मौत के घाट उतार सकते हैं। ये अपने परजीवी कीट यानी कि ये जिस पर आश्रित होते हैं उसे भी कुछ ही समय में लाश में बदल देते हैं। ये खतरनाक रूप से उस पर पूरा कब्जा कर लेते हैं और जो चाहते हैं वो उनसे करवाते हैं। अब आप इस वीडियो को ही देख लीजिए, इसमें जिस कीड़े को दिखाया जा रहा है वो कीड़ा ना तो जिंदा है और ना ही मरा हुआ है। यहाँ तक कि इसके कुछ अंग भी गायब हैं, जिसके कारण ये और भी ज़्यादा खतरनाक लग रहा है। इस कीड़े की ऐसी हालत ज़ॉम्बी बग की वजह से हुई है। ऐसे में अब आप समझ सकते हैं कि ज़ॉम्बी बग कितने ज़्यादा खतरनाक होते हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। अब आप बताइए कि इस वीडियो में दिखाया गया कौन सा क्रिएचर आपको सबसे ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगा। अपना जवाब हमें नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। और अगर इस वीडियो से आपको कुछ नया जानने या सीखने को मिला या फिर इंटरेस्टिंग लगा तो प्लीज़ इस वीडियो को एक लाइक करके अपने फ्रेंड्स और फैमिली में से ज़रूर शेयर करें। और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन आइकन को ऑन कर लीजिए ताकि हमारे आने वाले वीडियोज़ आप मिस ना करें। मिलते हैं फिर किसी वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।